Hello everyone, welcome back. आज मैं आप लोगों के लिए पनीर की एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। और ये पनीर की रेसिपी बनाने के लिए आपको पाँच से सात मिनट लगेंगे। और ये पनीर की रेसिपी इतनी टेस्टी है जिसको आप एक बार बनाओगे तो बार बार बनाने की डिमांड आएगी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। Delhi Style Paneer Khurchan बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक प्लेट में हल्दी पाउडर लिया है, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है, जीरा पाउडर लिया है, धनिया पाउडर लिया है और कसूरी मेथी लिया है। आप नमक डाल देंगे और मस्टर्ड ऑयल डाल लेंगे टू टेबल स्पून। तो बेसिकली हम एक तंदूरी मसाला बना रहे हैं। आप टू टेबल स्पून बेसन डाल देंगे। तो ये नॉर्मल बेसन है, भुना हुआ बेसन नहीं है। आप थ्री टेबल स्पून गाढ़ी दही डाल देंगे। तो मैंने दही को थोड़े टाइम के लिए छन्नी में रख दिया था। आप सारे चीज़ों को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पर पनीर लिया है टू फिफ्टी ग्राम्स। आप पनीर को साबुत ही डाल देंगे मसाले के ऊपर और सारा तरफ से अच्छी तरह से मसाला लगा लेंगे। अच्छी तरह से मसाला लगाने के बाद पनीर को 10 से 15 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। अब एक मैंने प्लेट कढ़ाई लिया है। आप कढ़ाई में ऑयल डाल देंगे और पनीर को बहुत ही आराम से कढ़ाई में रख के फ्राई कर लेंगे दो से तीन मिनट। तो एक तरफ से फ्राई हो जाने के बाद पलट देंगे बहुत ही आराम से। आप दूसरी तरफ भी और मसाला लगा लेंगे और मसाला लगा के सारा तरफ अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। और फ्राई हो जाने के बाद उसको निकाल के साइड में रख देंगे। आप उसी ऑयल में मैंने साबुत जीरा और साबुत लाल मिर्च डाल देंगे। जब जीरा और लाल मिर्च चटक जाए तो स्लाइस किया हुआ प्याज डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज लिया है जिसको मैंने स्लाइस करके कटा हुआ है। आप प्याज को डाल के दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। प्याज को दो से तीन मिनट भूनने के बाद अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे ताकि जो प्याज है वो सॉफ्ट हो जाए। आप जो बेसिक मसाला है जीरा, धनिया, लाल मिर्च और हल्दी पाउडर, तो मसाले को डाल लेंगे और डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब एक मिक्सर जार में मैंने दो टमाटर, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को मैंने पेस्ट बना लिया था तो उसको डाल देंगे और डाल के ऑयल सेपरेट होने तक फ्राई कर लेंगे। अब जो मैंने पनीर फ्राई करके रखा था तो उसको भी लंबा लंबा और पतला पतला काट लेंगे। तो मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा पतला नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैंने जो पनीर है वो घर में बनाया था तो इसलिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, तो इसलिए मैंने बहुत पतला नहीं किया है। अब यहाँ पर जो पनीर मैंने मैरिनेट करके रखा था तो वो मसाला थोड़ा सा बचा हुआ था तो उसको भी प्याज और टमाटर के साथ डाल देंगे और डाल के मिक्स कर लेंगे। अब जो ये मसाला है तो ये भी रेडी है। अब देखिए ऑयल छोड़ दिया है मसाला ने। अब दो से तीन हरी मिर्च डाल देंगे जिसको मैंने लंबा लंबा काट लिया है और एक प्याज है जिसको मैंने स्लाइस करके कटा हुआ है तो वो डाल देंगे। लाल बेल पेपर डाल देंगे और हरी शिमला मिर्च डाल देंगे।
अगर आपके पास लाल शिमला मिर्च नहीं है तो हरी वाली शिमला मिर्च से भी आप ये रेसिपी बना सकते हो। अब एक टमाटर जिसको मैंने स्लाइस करके कटा हुआ है तो उसको भी डाल देंगे। आप सब्ज़ी के लिए वन फोर टीस्पून मैंने नमक डाल दिया है और डाल के सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके पाँच मिनट तक ढक के कुक कर लेंगे। तो सब्ज़ी को बहुत ज़्यादा नरम नहीं करना है, बस फिफ्टी परसेंट तक कुक करना है सब्ज़ी को। आप पाँच से सात मिनट के बाद ढक्कन खोल के वन टेबल स्पून कसूरी मेथी डाल देंगे और हाफ़ टी स्पून गरम मसाला डाल देंगे और डाल के मिक्स कर लेंगे। आप जो मैंने पनीर फ्राई करके रखा था तो पनीर को डाल देंगे और डाल के एक मिनट तक सब्ज़ी को कुक कर लेंगे ताकि सारे जो फ्लेवर है वो एब्जॉर्ब कर ले। आप लास्ट में घर की मलाई डाल देंगे तो मलाई या फ्रेश क्रीम आप कुछ भी डाल सकते हो। अब मलाई डाल के सारे चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके गैस को ऑफ़ कर देंगे। आप paneer khurchan को एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना मसालादार और कितनी ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी लग रही है। आप ऊपर से थोड़ा सा मलाई और डाल देंगे और डाल के सर्व कर लेंगे। इस paneer khurchan को आप गार्लिक नान या तंदूरी रोटी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हो फ्रेंड्स। तो उम्मीद है आज की रेसिपी आप लोगों को अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छी लगी है तो मेरी रेसिपी को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।